Hello guys, welcome back to Cricket Aura by Ashish Rathi. और आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ कोर एक्सरसाइज जो घर पे कर सकते हैं अब भी कोरोना के टाइम पे, और थोड़ा से इम्प्रोवाइजेशन भी बताऊंगा गाइस। जब जिम शुरू होगा, जब बाकी एक्सरसाइज शुरू होंगे, तो इसमें से कुछ एक्सरसाइज उसके बाद के लिए भी है। तो ओवरऑल ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मिक्सचर है, आप इसमें से कौन से कर सकते हैं, जितने कर सकते हो उतने घर पे परफॉर्म कीजिए। अब भी कोर बहुत स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, अपना कोर स्ट्रॉन्ग कर लोगे तो वो बहुत आपके गेम में, रिफ्लेक्सेस में, जब डाइविंग कैचेस में, ये सब चीज़ों में बहुत इम्प्रूव होगा। और छक्के, लंबे छक्के मारने में, और कोर, बेसिकली कोर के बारे में मैं ऑलरेडी काफ़ी बात कर चुका हूँ, काफ़ी वीडियोस में बात कर चुका हूँ कि कोर कितना इंपॉर्टेंट है। सबसे मेन चीज़ है गाइज, अगर कोई बॉडी पार्ट में सबसे ज़्यादा वर्क करना चाहिए तो वो कोर है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइज अपन लेग रेसेस से स्टार्ट करते हैं। लेग रेसेस, अगर आपके दो लेग्स ऊपर नहीं आ रहे हैं तो आप एक लेग से भी स्टार्ट कर सकते हो। वन लेग रेसेस करिए और धीरे कीजिए अगर धीरे पॉसिबल है तो, क्योंकि धीरे करने से अगर आप डायनामिक एक्सरसाइज कर रहे हो जिसमें आपको अपनी फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्शन बढ़ाना है तो उसमें आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ा सकते हो। कोर पे अगर प्रेशर लाना है तो ज़्यादा प्रेशर धीरे करने से आएगा, धीरे नीचे ऊपर नीचे ले जाइए, धीरे ऊपर लाइए, उससे ज़्यादा प्रेशर जनरेट होगा। तो आइए चलिए, आप पीछे पीछे सपोर्ट के लिए कुछ रख सकते हो, जैसे अगर ये बॉल बॉल है, मेडिसिन बॉल, जैसे ये मेडिसिन बॉल है, अगर मैंने इसको पकड़ लिया तो ये सपोर्ट के लिए हो गया। और अगर अगर पीछे सपोर्ट के लिए नहीं है तो आप अपना हाथ अंदर डालिए या अपने बैक साइड, और ये थोड़ी सी कमर अपनी ये है। ये लोअर एब्स के लिए गाइस, लोअर कोर के लिए, जो लोअर एब्डोमिनल रीजन है उसके लिए। तो ये एटलीस्ट आपके हिसाब से बीस बीस के तीन रिपीटेशंस करने को ना एटलीस्ट, ये बेसिक है। अगर आप इससे ज़्यादा कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, पर एक स्पेसिफिक एक्सरसाइज बहुत एक्स्ट्रा नहीं करने को जाने को ना, सबका कॉम्बिनेशन मेंटेन करने को ना। तो ये फर्स्ट एक्सरसाइज थी guys. Second exercise second exercise है हिप मोबिलिटी और कोर का कॉम्बिनेशन है ये।
इसमें कोर में भी प्रेशर आता है, साथ में हिप मोबिलिटी भी काफ़ी इंप्रूव होती है, जो कि बॉलर्स को, बैट्समैन को, फील्डर्स को, हम सबको काफ़ी ज़रूरी है। तो ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके भी सेट्स कोशिश कीजिए कि एटलीस्ट बीस बीस के दोनों साइड बीस बीस पंद्रह पंद्रह के एटलीस्ट तीन सेट कीजिए। थर्ड एक्सरसाइज है गाइस कि आपको ये ऐसे बैठना है और पैर को टच करना है। मैं करके दिखाता हूँ एक मिनट। ये साइड से आपको हील टच करना है। थोड़ा सा ये सरफेस थोड़ा सा अनइवन है, तो ये आप कहीं भी कर सकते हैं, टेरेस पे कर सकते हैं, घर के रूम के अंदर कर सकते हैं। इससे भी साइड में साइड साइड के कोर को, साइड के एब्डोमिनल रीजन को काफ़ी हेल्प होती है, जो फील्डिंग के थ्रो वो करने के बाद जब साइड स्वीप मारते हो, स्वीप शॉट मारते हो, हॉरिजॉन्टल शॉट खेलते हो, काफ़ी मदद होंगी। तो ये भी एक्सरसाइज रिपीटेशंस आप तीन सेट कीजिए, जो भी एक्सरसाइज का बता रहा हूँ उसके तीन सेट कीजिए और प्रेशर आने दीजिए। प्रेशर फील प्रेशर फील होने को ना, आप अगर प्रेशर फील नहीं हो रहा है तो कुछ गलत कर रहे हैं, क्योंकि इसमें इंटेंसिटी काफ़ी मायने रखती है। अगर अगर धीरे करोगे तो ज़्यादा प्रेशर आएगा और तेज़ ऐसे स्पीड में करने जाओगे तो पोस्चर इनकरेक्ट होने के चांसेस है। तो अभी मैंने जस्ट दस पंद्रह की है तो मुझे प्रेशर फील हुआ है। तो ऐसे रिपीटेशंस तीन रिपीटेशंस कीजिए, इसकी तीन तीन सेट्स कीजिए, रिपीटेशंस पंद्रह पंद्रह के तीन सेट्स कीजिए। फोर्थ एक्सरसाइज ये है गाइस, फोर्थ एक्सरसाइज लेटना है अपने को, ये दोनों नब्बे डिग्री में रखने को ना, ये सीधे और ये हाथ सीधे। इसमें आप एक वेरिएशन कर सकते हैं, थोड़ा सा ऊपर उठ सकते हैं, या तो जो पहली बार कर रहे हैं तो वो एकदम पूरा सर टिका के रख सकते हैं। तो इसमें सिंपल है पर प्रेशर आता है। इसके भी रिपीटेशंस तीन करने को ना, हर हर पैर से पंद्रह पंद्रह। तो ए, एक चीज़ का गौर रखिएगा, इस कोर की एक्सरसाइज में पेट ना, पेट अंदर खींच के रखिए और सांस नाक से लीजिए। सांस सांस लेना ज़रूरी है, सांस लेते रहिए पर पेट अंदर खींचे हुआ रहना चाहिए। बहुत लोग पेट अंदर खींच के नहीं रखते हैं और फिर पेट अंदर खींच के रखने के बाद सांस नहीं लेते हैं, ब्रीदिंग ब्रीदिंग होल्ड करके रखते हैं, होल्ड करके नहीं रखना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है गाइस। फिफ्थ एक्सरसाइज है, इसमें सेम पोजीशन में रहना है, थोड़ा सा ऊपर रहना है, सर टिका के नहीं, और ये इसमें इसमें साइड के इस पे प्रेशर आता है, साइड साइड फ्लैंक पे प्रेशर आता है, साइड कोर पे प्रेशर आता है, एब्डोमिनल रीजन पे। तो ये फिफ्थ एक्सरसाइज है गाइस। तो गाइस मेरी सिक्स एक्सरसाइज है। ये लेट गया हूँ मैं, सर नीचे, हाथ पीठ के पीछे है, कमर के नीचे, और लेग रेसेस करने और साथ में ये पुश करना है, साथ में थोड़ा झटका देना है, ऊपर आना है। इस पे भी काफ़ी प्रेशर आता है। इसके बाद है सिक्स्थ सिक्स्थ या सेवन्थ सिक्स्थ या सेवन्थ एक्सरसाइज है। बॉल लेना है, अगर बॉल नहीं रहा तो कोई और ऑब्जेक्ट ले सकते हैं, पानी की बॉटल ले सकते हैं, कुछ और ले सकते हैं। तो ये करना है, पेट अंदर खींच के रखना है, नाक से सांस लेनी है। इसको शायद रशियन ट्विस्ट बोलते हैं। नाम में थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा तो माफ़ कर दीजिएगा गाइस, पर ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मायने रखती है। थोड़ा हेवी वेट लेने की कोशिश कीजिए। मेरे कप वेट्स लेना, जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास कप वेट्स अवेलेबल है, तो मैं कप वेट्स कप वेट्स में ये ऐसा करके भी कर सकता हूँ। लेग जब लेग रेजेस कर रहे हैं तो कप वेट्स पहन के भी लेग रेजेस कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसमें इम्प्रोवाइजेशन जब करना है, थोड़ा हार्ड कोर करना है, जिसकी इंटेंसिटी जैसी है, तो ये बेसिक आइडिया दे रहा हूँ। अगर आपकी इंटेंसिटी बहुत अच्छी है, आपका कोर स्ट्रॉन्ग है, आप पावरफुल हो, तो आप उसमें इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो। All the time try to push your limits और कोर अपना स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कीजिए। मेरी नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सरसाइज है, ये ऐसे हाथ रखना है, सीधे शोल्डर लाइन में हाथ रखने हैं और पैर भी घुटने घुटनों पे रखना है और एक हाथ से ये इसमें इसमें ध्यान रखिए कि कमर से कमर से हिलना नहीं है। कमर जो हिप है वो एक जगह पे स्टेबल रहने को होना, सिर्फ कमर के नीचे का पार्ट, नीचे के लेग्स, तो वो वो रेज होने को होना। तो कभी कभी ऐसे साइडवेज हो जाती है बॉडी, तो वो साइडवेज नहीं होने को होना, वो सीधी रहने को होना। इसमें अगर आप ज़्यादा पैर ऊपर नहीं लेके जा सकते, हाथ ऊपर नहीं लेके जा सकते तो चलेगा, पर ज़्यादा पोस्चर करेक्ट रहने को होना, पोस्चर गलत नहीं होने को होना।
मेरी नेक्स्ट एक्सरसाइज है गाइस प्लैंक। प्लैंक करने के लिए प्लैंक करने के लिए आपको ये एल्बो पे रखना है और ये सीधी बॉडी बॉडी पूरी सीधी रहने को ना, कमर से ज़्यादा ऊपर नहीं, कमर से नीचे नहीं, ये एक लाइन में रखने को होना। और इसमें एक मिनट रहने की कोशिश करने को ना, पेट अंदर खींचना है, पेट अंदर खींच के रखना है। और एक मिनट के तीन सेट, दो मिनट के तीन सेट करने को होना। ये सीधा। अब इसमें इसमें ये स्ट्रेट हो गया है, साइडवेज साइडवेज। इसमें वेट रख सकते हो आप हाथ में। इम्प्रोवाइजेशन के तौर पे आपको अगर वेट रखना है, वेट रखिए हाथ में, कुछ भी ऑब्जेक्ट रख सकते हो, कोई किताब रख सकते हो, पानी की बॉटल रख सकते हो। तो ये सारे एडजस्टमेंट आप कर सकते हो। साथ में ये भी कर सकते हो, जब आप स्ट्रेट प्लैंक कर रहे हो तो स्ट्रेट प्लैंक पे आप टायर रख सकते हो। जैसे कि मैंने टायर का एक फ़ोटो डाला था इंस्टाग्राम पे, तो टायर रख के भी आप हेवी ड्यूटी कर सकते हो, आपको करना है तो। और ये प्लैंक दोनों साइड से दोनों साइड से ये काफ़ी ज़रूरी है। ये स्टैटिक ये स्टैटिक कोर एक्सरसाइज में आता है। डायनामिक कोर एक्सरसाइज और स्टैटिक कोर एक्सरसाइज में फ़र्क ये है कि डायनामिक में अपन मूवमेंट करते रहते हैं और स्टैटिक में स्टेबल रखते हैं। जैसे अगर आपको इम्प्रोवाइजेशन करना है तो आप प्लैंक में प्लैंक में ये ये हाथ यहाँ रख सकते हो, ये ऐसे कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे इम्प्रोवाइजेशन कर सकते हो। ये क्रिएटिविटी आप कर रहे हो। और लास्ट मेरी बोनस एक्सरसाइज है जो आपके पास पता नहीं अवेलेबल है कि नहीं है, पर मेरे पास अवेलेबल है टी आर एक्स बैंड की। तो वो लास्ट एक्सरसाइज है, उसमें मैं कोर के लिए करूँगा। ये काफ़ी यूजफुल एक्सरसाइज है क्योंकि अपना पैर एयर में रहता है, पैर एयर में रहने की वजह से प्रेशर बहुत अच्छा आता है। पैर एयर एयर में रहने की वजह से स्टेबिलिटी और ज़्यादा चाहिए रहती है बॉडी की, क्योंकि उसको स्टेबल रखना है अपने को साथ में। ये इसमें पैर डालना है आपको, और आप जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें स्टेबिलिटी रखना बहुत डिफिकल्ट हो रहा है। ये इसके भी आप पंद्रह के तीन रिपीटेशंस कीजिए, बढ़ाइए, रिपीटेशंस बढ़ाइए। इसमें काफ़ी प्रेशर आता है। आपने देखा जैसे मैंने पाँच छः किया और प्रेशर आ रहा था, मैं अभी आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। और प्रॉपर बॉडी गर्म कर लीजिए। साथ में इसको, इसमें एयर में स्टेबल रहने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर लगता है। तो कोई भी चीज़ आप ये एंटी ग्रेविटी करते हो, जब आप ज़मीन पे पैर हैं तो आपकी स्टेबिलिटी ज़्यादा अच्छी रहती है, पर एयर में स्टेबिलिटी कम होती है। तो एयर में थोड़े से हवा में पैर है और पीछे का ऑब्जेक्ट मूविंग है तो आपको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोर होने में मदद होता है। तो ये आपको बहुत काम आएगा फील्डिंग वगैरह में। ओवरऑल गाइस, ओवरऑल बहुत मदद का एक्सरसाइज है। तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो, आपके घर में लगा सकते हो, ये टी आर एक्स मूवेबल है, कहीं भी लेके जा सकते हो, तो आप इसको यूज़ में लाइए, टी आर एक्स ख़रीदिए अगर आपके लिए पॉसिबल है। और I hope ये वीडियोज़ आपको ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको अपना पर्सनल जर्नलाइज शेड्यूल बनाना है, जिम ट्रेनिंग का चार्ट बनाना है, डाइट का चार्ट बनाना है, तो आप मेरे ईमेल आईडी पे या तो व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। मैंने कम से कम रेट में प्रोवाइड करने की कोशिश की है क्योंकि मुझे स्केलेबल करना है, ज़्यादा लोगों तक नॉलेज पहुंचाना है, तो कोशिश कर रहा हूँ मैं। रिस्पेक्टिव फील्ड के प्रोफेशनल्स के साथ मैंने टाई अप किया है और उनको भी कम से कम rates में उनको रिक्वेस्ट करके मैंने कन्विंस किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्केलेबल किया जाए। तो प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों लोगों तक ये पहुंचाइए ताकि ताकि और मैं इसको रीज़नेबल कर सकूं। और आ, जो आम इंसान है, जो जो प्लेयर अभी स्टार्ट कर रहा है, उस तक भी मैं पहुंच सकूं। ज़्यादा से ज़्यादा गांव में, शहर के लोग तो बहुत सारे जन अफोर्ड कर सकते हैं और कर लेते हैं, पर जो गांव के हैं, डिस्ट्रिक्ट के हैं, वो नहीं कर पाते, तो उन तक भी मैं पहुंच सकूं। तो इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि कोर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होती है गाइस। तो till the next time, love you all, keep working hard and always remember, knowledge is knowing it and wisdom is doing it.